Well again good evening students. पिछले वीडियो में हमने देखा था कि हमारी जो वैज्ञानिक प्रबंध के सिद्धांत हैं और उसकी तकनीकें हैं, उसके बारे में हमने डिस्कशन किया था। अब देखिए, हम लोग फेयोल के, फेयोल, हेनरी फेयोल नाम का एक व्यक्ति था, एक एक्सपर्ट था, जिसने हमें प्रबंध के सिद्धांत दिए और वो जनरल सिद्धांत थे। अब देखिए, पहली बात ये है ध्यान देने की कि प्रबंध क्या उसको क्लासिकल विचारधारा का व्यक्ति कहा जाता है या एक्सपर्ट कहा जाता है। जो टेलर था वो तो कारखाने में या जहाँ जो वो जो वर्क प्लेस है वहाँ पे जो कार्य होता था उसको बेहतर तरीके से कैसे किया जाए उसके लिए उन्होंने प्रिंसिपल्स यानी सिद्धांत भी बनाए और टेक्निक भी बनाई। इसके अलावा जो प्रबंध के क्लासिकल विचारधारा के एक्सपर्ट यानी फेयोल थे, उन्होंने हमें ये बताया कि श्रमिकों के लिए तो उन्होंने बताया था हमें जो हमारे एफ डब्ल्यू टेलर थे, और जो जनरल थे, जो सामान्य तौर पे थे, यानी प्रबंधकों को किस प्रकार से कुशलता से कार्य करना चाहिए, ये हमें किसने बताया? फेयोल ने बताया। ठीक है, तो यहाँ पर अब हम लोग जो है फेयोल के बारे में पढ़ेंगे। हेनरी फेयोल के और एफ डब्ल्यू टेलर, इन दोनों के बारे में आप लोग पहले वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं, आपने डिफ्रेंसिएशन भी इनका देखा हुआ है। ठीक है, तो अब हम यहाँ पर देखेंगे कि जहाँ पर टेलर ने अपने एरिया में काम किया, उसका एरिया था जो एक्चुअल में वर्क प्लेस होता है वो, और जो हेनरी फेयोल है उनका एरिया है कि प्रबंध को कितनी कुशलता से, प्रबंधक को कितनी कुशलता से कार्य करना चाहिए। अब देखिए, उन्होंने इस बात को समझाने के लिए हमें चौदह सिद्धांत दिए हैं। अब हम लोग धीरे-धीरे करके चौदह सिद्धांतों को स्टडी करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पर थोड़ा सा आप देखिए, आपकी जो स्क्रीन पर आ रहा है ये उनके जीवन के परिचय है, थोड़ा बहुत उनके बारे में बताया हुआ है, वो आप लोग रीड कर लेंगे जो आप पहले ऑलरेडी रीड कर चुके हैं। आ, इनका जीवन देखिए 1841 से 1925 तक बताया है। आ, उनका प्रोफेशन यानी पेशा उनका बताया है, कहाँ के वो नागरिक थे, आ, कितनी उन्होंने स्टडीज़ या शिक्षा प्राप्त की, कौन से पद पे वो कार्य कर रहे थे। और इसमें एक जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि उन्होंने एक किताब लिखी थी और उसको हम लोग इंग्लिश में जनरल एंड इंडस्ट्रियल management के टॉपिक से या उसका जो नाम है उससे हम लोग पढ़ते हैं। उन्होंने इसी बुक में अपने जो चौदह सिद्धांत हैं उनके बारे में बताया और ये बताया कि हमारे जो प्रबंधक हैं वो किस प्रकार कुशलता से कार्य करके और जो पूर्व निर्धारित लक्ष्य है उनको प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं सबसे पहला जो सिद्धांत है वो क्या है। देखिए, आप स्क्रीन पर जैसे देख रहे हैं, कार्य विभाजन, और इसको इंग्लिश में कहते हैं डिवीजन ऑफ लेबर, यानी डिवीजन ऑफ वर्क। कार्य विभाजन, इसका मतलब है कि, कि कोई भी कार्य हो, उसको अगर आप एक शुद्ध तरीके से और एक सिस्टमैटिक तरीके से छोटे-छोटे भाग में बांट करके अगर उसे पूरा करेंगे तो वो कार्य जो है वो आसानी से हो जाएगा, कम समय में हो जाएगा, और जो व्यक्ति उसको कार्य को करेंगे वो उसमें विशिष्टता यानी स्पेशलाइजेशन ग्रहण कर लेंगे। ठीक है, तो कार्य विभाजन यानी किसी भी एक बड़े कार्य को छोटे-छोटे कार्यों में विभाजित करके और उसे लोगों में या श्रमिकों में या कर्मचारियों में बांट देना, ताकि जो कार्य वो कर रहे हैं वो उसमें विशेषता हासिल कर सके। अब इसमें हम सबसे पहले ये देखेंगे कि कार्य विभाजन से जो सबसे बड़ा लाभ होता है वो विशिष्टीकरण होता है। ठीक है, तो विशिष्टीकरण, अब फेयल क्या कहते हैं कि कार्य विभाजन का उद्देश्य एक बार के परिश्रम से अधिक उत्पादन एवं श्रेष्ठ कार्य करना है। डेफिनेटली एक व्यक्ति एक कार्य को बार-बार करेगा तो उसमें विशिष्टता हासिल अवश्य करेगा। इसको मैं आपको एक एग्जाम्पल के द्वारा बताना चाहूंगी। ये हम पहले क्लास में भी डिस्कस कर चुके हैं कि अगर आप किसी ऐसे उपक्रम में कार्य कर रहे हैं जहाँ पे कपड़े सिलने का कार्य होता है, तो एक शर्ट बनानी है फॉर एग्जाम्पल, अगर शर्ट बनानी है तो उस शर्ट के काम को विभाजित कर दिया जाएगा कि एक व्यक्ति जो है सिर्फ कटाई करेगा कपड़े की, दूसरा व्यक्ति जो है वो सिलाई करेगा, तीसरा व्यक्ति बटन टाकेगा और चौथा व्यक्ति उसे पैक करेगा। तो जो व्यक्ति जिस कार्य को कर रहा है, बार-बार उसको रिपीट कर रहा है, वो उसका एक्सपर्ट बन जाएगा, वो उसको कम समय, उसको करने में कम समय लेगा। अतः हमारा, हमारे समय की भी बचत होगी, उत्पादन, जो उत्पादन क्षमता है उसमें बढ़ोतरी होगी और विशिष्टीकरण का तो लाभ होगा ही होगा। इस, इस, इसको ही हम कहते हैं कार्य का विभाजन। ठीक है, इसके बाद आप देखिए अधिकार एवं उत्तरदायित्व। इस प्रिंसिपल के अनुसार, इस प्रिंसिपल के अनुसार फेयोल ये कहना चाहते हैं कि अगर आप किसी व्यक्ति को या कर्मचारी को कोई कार्य करने का उत्तरदायित्व देते हैं यानी रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हैं, तो उस कार्य को करने का, करने के लिए जिन अधिकारों की उसे आवश्यकता है वो भी उसे अवश्य ही देने चाहिए, अन्यथा वह व्यक्ति अपना कार्य पूरे क्षमता से नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर अधिकार एवं उत्तरदायित्व के बीच में एक पैरिटी होनी चाहिए, एक इक्वालिटी होनी चाहिए। ये दोनों जो दूसरा जो प्रिंसिपल है इसमें यही कह रहा है। इसको आप एक बार और एग्जाम्पल से अगर आप समझना चाहें तो ये मैं आपको बताती हूँ, छोटा सा एग्जाम्पल है। बुक के हैं जो आप, जो आपकी स्क्रीन पे आ रहा है वो तो आप पढ़ेंगे ही, एक एग्जाम्पल मेरी तरफ से सुन लीजिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैंने आपको कहा कि आपको अपने क्लास को जो है वो पेंट करना है, आपकी क्लास को पेंट करना है, और जो भी पेंट का से संबंधित सामान है वो मैंने एक स्टोर रूम में लॉक कर दिया है, और मैंने वो स्टोर रूम की चाबी जो है वो किसी भी बच्चे को नहीं दी है या किसी भी कर्मचारी को नहीं दी है, और मैं कहती हूँ कि उस पर सिर्फ मेरा अधिकार है, मैं ही उसको खोल सकती हूँ, मैं ही उसमें से सामान ले सकती हूँ। मैंने आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी तो दे दी कि आपको अपने क्लासरूम को पेंट करना है, लेकिन मैंने आपको अधिकार नहीं दिया कि आप वहाँ से जाके सामान स्टोर रूम से ले सकें। तो जब तक मैं आपको अधिकार नहीं दूँगी, आप अपना जो रिस्पॉन्सिबिलिटी या उत्तरदायित्व है उसको नहीं निभा पाएँगे। तो फेयोल यहाँ पे कहते हैं कि जहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटी या उत्तरदायित्व दिया जाता है उसको निभाने के लिए प्रबंधक को चाहिए कि वो उसको निभाने के लिए जो जितना आवश्यक अधिकार है उतने भी कर्मचारियों को अवश्य ही दे। ठीक है, तो यहाँ पर ये आपका दूसरा सिद्धांत है। ठीक है, अब दूसरे सिद्धांत के अलावा हम लोग तीसरे पर चलेंगे और वो है अनुशासन। अनुशासन यानी discipline, you know it very well. अनुशासन का अभिप्राय है कि जो भी कार्य एक उसमें ऑफिस में है या फिर जनरल एरिया में है, जो एक उपक्रम है, उसमें अगर आप कोई कर रहे हैं तो उसको अनुशासन से करना चाहिए। यानी उसके, उस कार्य को करने के लिए कुछ नियम होते हैं, कुछ शर्तें होती हैं, उनका पालन आवश्यक है। अगर आप अनुशासन से कार्य नहीं करेंगे तो आपका कार्य जो है वो सुचारू रूप से नहीं हो पाएगा, ना ही आप पूर्व निर्धारित लक्ष्यों को हासिल कर पाएँगे। तो फेयोल ये कहते हैं कि अनुशासन जो है वो हर एक लेवल पे होना चाहिए। आपने लेवल ऑफ management पढ़ी होंगी, स्तर यानी प्रबंधन के स्तर पढ़े होंगे, जिसमें कि आपकी टॉप लेवल management है, मिडिल लेवल है, लोअर लेवल है, और उससे भी नीचे एक जहाँ पे एक्चुअल में कार्य होता है वो प्लेटफॉर्म एरिया जिसको हम कहते हैं, वो भी लेवल है जहाँ पे एक्चुअली में श्रमिक जो है वो कार्य करते हैं। तो हर एक लेवल पे अगर डिसिप्लिन या जो भी आपको नियमावली दी है उसके अनुसार अगर काम नहीं किया जाएगा तो आप फिर वही बात आ जाती है कि पूर्व निर्धारित लक्ष्यों को प्राप्त नहीं कर पाएँगे, ना ही तो व्यक्तिगत लक्ष्य और ना ही संगठनात्मक लक्ष्य। तो देखिए, जैसे जर्नल जीवन में, एक सामान्य से जीवन में या सामान्य से कार्य करने के लिए हमें अनुशासन की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार एक कुशल प्रबंधन के लिए अनुशासन का सिद्धांत अत्यंत आवश्यक है। चलिए, अब जो अगला है आपका सिद्धांत, वो है आदेश की एकता। आदेश की एकता के सिद्धांत में फेयोल ये कहते हैं कि कोई भी कर्मचारी है, कोई भी कर्मचारी है, उसे केवल एक ही अधिकारी होना चाहिए। अगर उससे एक से ज्यादा अधिकारी होंगे तो क्या सिचुएशन होगी, आप सोचिए। जी हाँ, सिचुएशन यही होगी कि कर्मचारी जो है वो हमेशा कंफ्यूज रहेगा कि मैं कौन से अधिकारी की बात मानूं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको, आप अपने आप को ही लगाओ, अगर आपकी क्लास में दो टीचर या तीन टीचर्स एक साथ आ जाते हैं और इंग्लिश की टीचर कहती है कि आप अपनी इंग्लिश की किताब निकालो, हिंदी की टीचर कहती है कि आप अपनी हिंदी की किताब निकालो, और अगर आपकी अकाउंटेंसी की टीचर कहती है कि नहीं नहीं मुझे अकाउंटेंसी पढ़ाना है, तो क्या आपके लिए कंफ्यूजन की सिचुएशन नहीं होगी कि हम कौन सी किताब निकालें और कौन सी किताब को पढ़ें, किसका आदेश माने? ठीक उसी तरीके से आदेश की एकता का सिद्धांत जो है वो ये कहता है कि किसी भी कर्मचारी का एक और सिर्फ एक ही अधिकारी होना चाहिए। इससे उसे काम करने में काफ़ी मदद मिलेगी और वो एक ही अधिकारी के प्रति अकाउंटेबल होगा, जवाबदेही निर्धारित करने में हमें सफलता मिलेगी। तो इसमें आदेश की एकता के सिद्धांत के अनुसार किसी भी औपचारिक संगठन, देखिए संगठन दो प्रकार के होते हैं जो हम आगे आने वाले चैप्टर में विस्तार से पढ़ेंगे, औपचारिक और अनौपचारिक। एक से अधिक आदेश अगर उसको मिलेंगे तो कंफ्यूजन की सिचुएशन डेफिनेटली इंक्रीज हो जाएगी। ठीक है, आ, इसके बाद बेटा आ, हम लोग देखेंगे कि निर्देश की एकता। देखिए अब निर्देश की एकता और आदेश की एकता दिखने में कुछ एक जैसा लगता है, लेकिन निर्देश की एकता का सिद्धांत ये कहता है कि कोई भी संगठन है, कोई भी संगठन है, उसमें जितनी भी इकाइयाँ हैं उनको कोऑर्डिनेट करके और उनको सेंट्रलाइज्ड एफर्ट्स करके एक ही माध्यम और समान उद्देश्यों की ओर अग्रसर होना चाहिए। एक ही डायरेक्शन में उन्हें, उनको दिशा निर्देश मिलने चाहिए। अब इसको आप स्टडी कर लेंगे काफ़ी अच्छे तरीके से। इसको हम ये भी कहेंगे कि ये जो यह कार्रवाई की एकता एवं सहयोग को सुनिश्चित करेगा कि जो भी कार्रवाई की जा रही है वो एक ही डायरेक्शन में या दिशा में जा रही है और आपस में कर्मचारियों का सहयोग भी होगा। अब इन्होंने उदाहरण के लिए दिया हुआ है, वो आप एक बार स्टडी कर लेंगे। देखिए, मैं आपको एक बार फिर से बता देती हूँ, एक जैसे एक कंपनी मोटरसाइकिल और कार का उत्पादन कर रही है, इसके लिए उसे दो अलग-अलग विभाग बनाने चाहिए। ये नहीं कि मोटरसाइकिल और कार सब एक ही साथ में होगा तो वहाँ पे अगेन एक कंफ्यूजन की सिचुएशन क्रिएट हो जाएगी कि मोटरसाइकिल के पार्ट्स को देखा जाए कि कार्स के, कार के पार्ट्स को देखा जाए, कि मोटरसाइकिल का उत्पादन किया जाए कि कार का उत्पादन किया जाए, किसकी मांग किसकी पूर्ति। काफ़ी सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो हमें कंफ्यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो भी इकाई होती है उसका दिशा निर्देश एक दिशा में होना चाहिए। और ये देखिए, आपको इसमें डिफ्रेंसिएशन भी इन्होंने दिया हुआ है, आदेश की एकता और निर्देश की एकता। इसको आप लोग एक बार रीडिंग करेंगे बहुत अच्छे तरीके से और इनके ऊपर नोट्स भी बनाएंगे। हाँ, इसके बाद के जो आपके फेयोल्स हैं, सॉरी I am sorry, इसके बाद के जो आपके सिद्धांत हैं उन्हें हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। और बेटा जो भी आप वीडियो देखते जा रहे हैं उसके नोट्स आप ज़रूर बना लें ताकि आपको रिविजन में कोई दिक्कत ना आए। और।